और भाई क्या हाल है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे लेटेस्ट Superior os के ऑफिशियल अपडेट के बारे में, क्योंकि जो रोम है भाई वो काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है इस डिवाइस के लिए और बाकी सारे डिवाइसेस के अंदर भी रोम काफी स्मूथली वर्क करती है। तो ये जो लेटेस्ट अपडेट है इसमें क्या कुछ नए एडिशंस किए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे। ये जो वीडियो है ना ये थोड़ा सा लेट जरूर हो चुका है, बट हाँ इस वीडियो के अंदर मैं आपको सभी चीजें बताने की कोशिश करूंगा और गेमिंग के बारे में नहीं बताऊंगा क्योंकि बीजीएमआई आने वाला है तो ओल्ड बीजीएमआई अभी वर्क नहीं कर रहा। तो जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा उसके बाद से आपको बीजीएमआई के रिव्यूज भी मैं शेयर करता रहूंगा। तब तक आप थोड़ा सा पेशेंस रखो और प्लीज सब्सक्राइब करके रख सकते हो चैनल को। सबसे पहले अबाउट फोन पेज की बात करें तो ये कुछ आपको अबाउट फोन पेज मिल जाता है। एंड्रॉइड वर्जन 13 है और ये 13 रिलीज जी एप्स बिल्ड आपको मिलता है। एंड्रॉइड वर्जन देख सकते हो एंड मई 2023 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट है। बाकी बिल्ड डेट आपको मिलती है मई 6 और आज हो चुकी है अराउंड 19 मई I think हो चुकी है। तो यहाँ पे आप बुलेक्स कर्नल देख सकते हो। अब जो बुलेक्स कर्नल है इसमें KSU का सपोर्ट आपको मिलेगा और इसकी जो आपको यहाँ पर बिल्ड डेट है वो भी चेक कर सकते हो एंड सिलनिक स्टेटस आपका यहाँ पे आपको एनफोर्सिंग मिलेगा। तो सबसे पहले कर्नल SU का सपोर्ट आपको इस बुलेक्स कर्नल के साथ देखने को मिल जाएगा, जो कि आप क्लियरली यहाँ पे चेक कर सकते हो। यहाँ पे सुपर यूजर की परमिशन है, मॉड्यूल्स हैं और जो स्टॉक कैमरा आपको मिलेगा वो आप देखोगे तो ये आपको यहाँ पर मिल जाता है अपर्चर कैमरा और ये लीनीज ओएस बेस्ड कैमरा है। बाकी आप अगर यूज करना चाहते हो तो इसके अंदर आपको जो है MIUI वाला कैमरा भी मिल जाता है, जिसमें आपका वीडियो के अंदर मैं दिखाऊं तो आपका 4K 60 FPS working है एंड फोटो के अंदर ऑप्शंस आपके वर्किंग है, पोर्ट्रेट मोड है, बाकी सारे के सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, नाइट साइड वगैरह भी आपको मिल जाता है। और भाई जो लेटेस्ट अपडेट आया था ना इसमें आपको यहाँ पर हेडर इमेजेस तो मिलेंगे ही मिलेंगे, जिसके बारे में आगे बात करेंगे। बट आप यहाँ पर जो है अप टू 90 हर्ट्ज तक रिफ्रेश रेट भी इनेबल कर सकते हो। ये वही वाला अपडेट है जिसमें आपका जो इशू था ना लॉकिंग वाला, जैसा एवोल्यूशन एक्स के अंदर था पहले और वो फिक्स हो चुका है अभी। तो अनलॉकिंग वाला इशू यहाँ पर भी आपका फिक्स्ड है। मैं आपको यहाँ पे जो है स्पीड चेक करवा देता हूँ अनलॉकिंग की, और यहाँ पे कोई भी इश्यूज आपको नहीं आने वाले। इवन मैं आपको 90 हर्ट्ज के बाद क्या 60 FPS के अंदर भी चेक करवा देता हूँ, लाइक 60 हर्ट्ज के अंदर भी तो स्पीड एक्सीलेंट है एंड नॉर्मली भी स्पीड देख सकते हो काफी अच्छे स्मूथ एनिमेशंस के साथ आपको रोम मिलती है। अब रोम के ऑप्टिमाइजेशन की बात करेंगे तो मैंने इसको 60 हर्ट्ज में यूज किया है एंड यहाँ पर स्क्रोलिंग वगैरह में कोई इश्यूज आपको नहीं आएंगे। लाइक अगर आप इसको पुल डाउन करते हो तो काफी सुपर स्मूथ है और यहाँ पर जो एनिमेशंस है वो भी लिटरली काफी सुपर स्मूथ आपको मिल जाएंगे। एंड ये चीज आप क्लियरली चेक कर सकते हो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशंस के अंदर एंड जो एनिमेशंस हैं वो भी काफी अच्छे आपको मिल जाते हैं। और इसमें Superior os का लॉन्चर है जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात कर रखी है। रिसेंट्स को स्क्रॉल करोगे तो आपको हैप्टिक्स फील होंगे और कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। आपको यहाँ पर गूगल कार्ड्स के अंदर ऑप्टिमाइजेशन मिल जाती है, ये भी काफी अच्छे से वर्किंग है।
और यहाँ पे एक सेपरेट आपको सुपीरियर वॉल्स का ऐप मिल जाता है जो कि हर रोम में होता है, बेसिकली हर अपडेट में होता है। तो आप इसमें से जो है इनके वॉलपेपर्स को अप्लाई कर सकते हो और जो वॉलपेपर अभी मैंने सेटअप कर रखा है वो उसी से लिया गया है। एंड अगर आप सेटिंग में आओगे तो सुपीरियर लैब के अंदर आपको स्टेटस बार के अंदर भी सारे ऑप्शन सेम मिलेंगे। अगर आप क्विक सेटिंग के अंदर आओगे तो यहाँ पे हेडर इमेजेस आपको मिल जाती हैं अप टू फिफ्टीन। काफी सारी रोम्स में आपको इलेवन मिलती हैं, यहाँ पे आपको फिफ्टीन देखने को मिलेंगी। और ये आप चेक कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट वे से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो। डिफरेंट आपको यहाँ पर हेडर इमेजेस मिल जाती हैं। एंड डेटा यूसेज वाले ऑप्शन सेम रहेंगे, यहाँ पे बटन्स के अंदर सेम चीजें हैं। नेविगेशन बार में सिस्टम नेविगेशन आपको मिल जाता है जो कि चेक करवा देता हूँ। टू बटन मिल जाएगा, हैप्टिक फीडबैक है, पिल की लेंथ इंक्रीज कर सकते हो, ये सब चीजें आपको नॉर्मली यहाँ पर मिल जाती हैं। और जेस्चर्स में आपको थ्री फिंगर जेस्चर मिल जाएगा, लॉक स्क्रीन में चार्जिंग इन्फो है और स्क्रीन ऑफ एफओडी वाले ऑप्शंस आपको मिलेंगे, एडवांस रीस्टार्ट है और थीम्स के अंदर सेम चीजें रहेंगी। नोटिफिकेशन में इन कॉल वाइब्रेशन ऑप्शंस हैं, यहाँ पे आपको ignore window secure flags option देखने को मिलेगा। एंड अगर आप डिस्प्ले के अंदर आओगे तो यहाँ पर भी चीजें सेम रहने वाली हैं, लाइक डीसी डिमिंग, एचबीएम हुआ, ये सब चीजें वर्किंग है। और वॉलपेपर एंड स्टाइल में आप देख सकते हो थीम्ड आइकॉन है, बैटरी में आप देख सकते हो यहाँ पे आपको के प्रोफाइल्स मिलेंगे और बैटरी यूसेज का जो ग्राफ है वो आपका यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये शो करेगा। बाकी चीजें भाई सेम रहने वाली है। मी साउंड इनहेंसर वगैरह आपको मिल जाता है और मैंने ऑलरेडी उनके बारे में डिस्कशन कर रखी है, आप प्रीवियस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। रोम के अंदर आपका डिवाइस सर्टिफाइड रहेगा, वाइड वन एल वन मिल जाएगा। उसके बाद गूगल फोटोज के अंदर स्पूफिंग भी आपको मिल जाती है। और अगर आप चार्जिंग स्पीड के बारे में पूछना चाहते हो तो बुलेक्स के साथ भाई अराउंड 3000 मिली एम्पीयर के आसपास मैक्सिमम जाती है, इवन अगर आप 33 वॉट से भी चार्जिंग करते हो। और यहाँ पे आपका जो एक्टिव ड्रेन है वो अराउंड जाएगा six to seven percent per hour के आसपास, जो कि काफी इंप्रेसिव है। और आइडल ड्रेन देख सकते हो, मैंने इसको नॉर्मली यूज किया, वैसे दो दिन हो चुके हैं यूज करते हुए। ये थोड़ा ज्यादा हैवी है यहाँ पर यूसेज है, इसमें मैक्सिमम गया है fourteen to fifteen percent per hour के आसपास। एंड ये सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है, यहाँ पे फाइव परसेंट तक सीपीयू थ्रॉटल करेगा। एंड गीक बेंच सिक्स के स्कोर्स चेक कर सकते हो, फाइव लाख थर्टी वन थाउजेंड के आसपास आपको एन टू टू बेंचमार्क के स्कोर्स मिल जाएंगे और ये वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स हैं। दैट्स ऑल, ये आपको यहाँ पर रिव्यू इस रोम का देखने को मिल जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।